नमस्कार। The public India में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मुझे वो कहावत याद आ रही थी जिसमें कहते हैं कि शेर को या तो खत्म कर दो या उसे छेड़ो मत। अगर आप शेर को छेड़ेंगे, घायल करके छोड़ देंगे, तो ऐसा पलट के वार करेगा कि आप उसको झेल नहीं पाएँगे। ऐसा ही आज के राजनीतिक पटल में हो रहा है। अभी तक बीजेपी को और माननीय मोदी जी को ऐसे दलों से उनका मुकाबला हो रहा था जो कि जैसे कांग्रेस का अगर उदाहरण लिया जाए, राहुल गांधी का अगर नेतृत्व देखा जाए, खड़गे साहब का नेतृत्व देखा जाए, तो वो आक्रामक बहुत ज्यादा नहीं है। वो सब मर्यादाओं का पालन करते हैं, मर्यादाओं का पालन करके राजनीतिक युद्ध लड़ते हैं। लेकिन अब भारतीय जनता पार्टी का मुकाबला एक ऐसे दल से है, आम आदमी पार्टी से, जिसके उदय में जरूर भारतीय जनता पार्टी का हाथ था और भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस के समर्थन से ही उनका उदय हुआ था, लेकिन आज के तारीख में वो भारतीय जनता पार्टी का सबसे कट्टर विरोधी हो गया है। उसको ये समझ में आ गया है आम आदमी पार्टी को कि अगर बीजेपी को 2024 में सत्ता से आने से नहीं रोका गया तो न केवल आम आदमी पार्टी के बल्कि आरजेडी के, समाजवादी पार्टी के, शरद पवार गुट के, स्टालिन के, सारे देश के लोग जो हैं, विपक्षी दल के लोग हैं, वो येन केन प्रकारेण सब अर्जी फर्जी केसेस में जेल के अंदर जाएँगे और डेढ़ डेढ़ साल जेल के अंदर रहेंगे। और भक्तगण ये डिमांड करेंगे कि क्योंकि वो जेल में चले गए इसलिए वो अपने पदों से इस्तीफा दें, क्योंकि मर्यादाओं का प्रश्न नहीं होगा। तो जब ये समझ लिया और बीजेपी ने जो सबसे बड़ी गलती कर दी, उन्होंने गलती से आम आदमी पार्टी को छेड़ दिया। उन्होंने ये नहीं सोचा कि आम आदमी पार्टी के पीछे उसी प्रकार का एक डेडिकेटेड समूह है जो कि कांग्रेस के पास नहीं है। Congress is a mass party. वो सिद्धांतों पे जो लोग कांग्रेस का समर्थन करते हैं वो सिद्धांतों पे समर्थन करते हैं, उनका काडर बहुत बड़ा नहीं है, ऑर्गेनाइज काडर नहीं है। लेकिन आम आदमी पार्टी का ऑर्गेनाइज काडर है और ये ऑर्गेनाइज काडर है नॉर्मली नेचुरली ये वो लोग हैं जो पढ़े लिखे हैं, जो मध्यम वर्ग के हैं और जो विदेश से नौकरियाँ छोड़ के आए हैं और जिनको रणनीति बनाने का अनुभव है।
अगर ऐसे विपक्षी से भारतीय जनता पार्टी को लड़ना था तो उनको यह सोचना चाहिए था कि अगर किसी केस में इनको बंद करते हैं तो इनकी प्रतिक्रिया क्या होगी। जैसे हम लोग स्ट्रेटेजिक मैनेजमेंट में बात करते हैं सिनेरियो एनालिसिस की। सिनेरियो एनालिसिस में हम देखते हैं कि अगर आप कोई क्रिया करेंगे तो उसकी कौन-कौन सी प्रतिक्रियाओं के विकल्प हैं, और अगर ये प्रतिक्रिया होगी तो मैं क्या करूँगा, वो प्रतिक्रिया होगी तो क्या करूँगा, तीसरी प्रतिक्रिया होगी तो क्या करूँगा। आम आदमी पार्टी ने जिस शराब घोटाले की बात हुई और यह हुआ कि शराब घोटाले में आम आदमी पार्टी के सारे नेता इन्वॉल्व हैं और एक एक करके सारे नेताओं को जेल में भेजने भेजने की प्रक्रिया शुरू हो गई। सत्येंद्र जैन को भेजा गया, दो साल से जेल में है। मनीष सिसोदिया को जेल भेजा गया, एक साल से जेल में है। संजय सिंह को छह महीने जेल में रखा गया, बेल मिली, बाहर आ गए। अरविंद केजरीवाल को भी एक महीने पहले जेल में डाल दिया। अब सवाल यह है कि जब इस प्रकार की चुनौती एक पढ़े लिखे समूह को आम आदमी पार्टी को भारतीय जनता पार्टी ने दे दी, तो भारतीय जनता पार्टी के पास काडर है, पढ़ा लिखा काडर है, आईआईटी के पढ़े हुए लोग हैं, आईएम के पढ़े हुए लोग हैं, ऐसे लोग हैं जो बुद्धिजीवी हैं। उन्होंने जब देखा, सारे कागजों को खंगाला, तो उन्हें यह पता चला, संजय सिंह की प्रेस कॉन्फ्रेंस शायद आपने देखी होगी, आपने जो परसों छूटने के बाद उन्होंने जनसभा को संबोधित किया और आज जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की उससे बिल्कुल स्पष्ट नजर आता है कि उनकी रणनीति बड़ी स्पष्ट है। आज के तारीख में पूरे हिंदुस्तान में सारे मुद्दे पीछे चले गए हैं। जो नैरेटिव सेटिंग करती थी बीजेपी, और नैरेटिव सेटिंग में उनकी जो नैरेटिव होती थी हिंदू मुसलमान की होती थी, मंदिर मस्जिद की होती थी, राम जन्मभूमि की प्राण प्रतिष्ठा की होती थी, वो सारे के सारे नैरेटिव पीछे चले गए हैं। और आज के नैरेटिव जो दो हैं जो कि चर्चा का विषय है और न केवल भारतवर्ष पे बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे जिन पे सबसे ज्यादा डिस्कशन हो रहा है, वो एक तो चुनावी बॉन्ड है और एक अरविंद केजरीवाल की गिरफ्तारी है। अच्छा, अब क्या हुआ, जो स्ट्रेटजी बनी, आम आदमी पार्टी ने जैसे रिएक्ट किया, उन्होंने दोनों मुख्य मुद्दों को, चुनावी बॉन्ड को और शराब नीति को आपस में जोड़ दिया। अब ये और घातक हो गया, ये और बिल्कुल ऐसा हो गया कि जिसका सामना करना बड़ा मुश्किल है और नैरेटिव पूरा चेंज हो गया, प्लेग्राउंड के नियम बदल गए। आज के तारीख में क्योंकि इन लोगों को जेल में रखा गया है, दो साल से जेल में रखा गया है, एक साल से जेल में रखा गया है, छह महीने जेल रखे रखे बेल में छोड़ा है, एक महीने पहले जेल में रखा है, तो अब ये तो भक्तों के लिए भी मजबूरी है, ये सिद्ध करें जनता के बीच में, चर्चाओं के बीच में कि इन लोगों को जेल में इसलिए रखा गया कि ये दोषी हैं। अब पीछे तो हट नहीं सकते, ये तो नहीं कह सकते कि गलती से मन आया हमने जेल में भेज दिया और उसके बाद हमें महसूस हुआ ये दोषी नहीं है इसलिए इनको छोड़ देना चाहिए, ये तो कह नहीं सकते, जस्टिफाई करना पड़ेगा जेल में भेजा।
और ये भी नहीं जस्टिफाई कर सकते कि इनको छोड़ दिया जाए। अब मामला यहीं फंसता है। संजय सिंह की प्रेस कॉन्फ्रेंस को अगर आप सुने और जो परसों उन्होंने मीटिंग की, पब्लिक रैली की, उनमें सुने, तो उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा, और जो बिल्कुल बात सच नजर आती है, अगर कोई भी बुद्धिमान व्यक्ति या वकील या कोई भी विश्लेषक उसका अध्ययन करता है, वो कहता है कि शरद चंद्र रेड्डी को अरेस्ट किया, अच्छा किसी सबूतों के आधार पर किया होगा, यह माना होगा कि शराब घोटाले में शरद चंद्र रेड्डी का हाथ है। शरद चंद्र रेड्डी को जब अरेस्ट किया गया तो शरद चंद्र रेड्डी से एक स्टेटमेंट लिया गया, दो स्टेटमेंट लिए गए, तीन स्टेटमेंट लिए गए, पांच छह स्टेटमेंट लिए गए। उन्होंने कहीं भी अरविंद केजरीवाल या किसी आम आदमी पार्टी वाले का नाम नहीं लिया। उन्होंने अगर नाम लिया तो उसका नाम लिया जो उसके अनुसार आम आदमी पार्टी के संपर्क में रहा करता था, लेकिन अरविंद केजरीवाल को रिपोर्ट नहीं करता था, उनसे उसका कोई लेना देना नहीं था। अच्छा, उस व्यक्ति ने भी अरविंद केजरीवाल या संजय सिंह का या मनीष सिसोदिया का या सत्येंद्र जैन का नाम नहीं लिया। अच्छा, जब पांच छह बार में अपने स्टेटमेंट में शरदचंद्र रेड्डी ने कहीं आम आदमी पार्टी के या केजरीवाल का नाम नहीं लिया, तो यह प्रतीत होता है, इसको हम कहते हैं सर्कमस्टेंशियल एविडेंस है, प्रतीत होता है जब छह बार किसी ने नाम नहीं लिया और उसको ED ने जो छह बार के स्टेटमेंट थे जिसमें कहा कि इन लोगों का नाम नहीं लिया, उसको अनरिलायबल एविडेंस मान के उसको रिजेक्ट कर दिया। अनरिलायबल क्यों अनरिलायबल? भाई एक आदमी स्टेटमेंट दे रहा है, कन्फेशनल स्टेटमेंट दे रहा है, और उसके बाद जब छह सात बार के बाद उसने उसे कहा गया, ये सर्कमस्टेंशियल एविडेंस बन रहा है, जो कोई भी नॉर्मल दिमाग का आदमी भी अगर करेगा कि भाई छह बार किसी का नाम न लिया जाए और सातवीं बार ले ले, तो इसका मतलब कहा गया उससे कि अगर आप केजरीवाल का नाम नहीं लेंगे तो जिंदगी भर जेल में सड़ेंगे। और शरद चंद्र रेड्डी तो अमीर परिवार के हैं, पैसे वाले हैं, अब जेल भर में कैसे सड़ते, इसका माने उनके खिलाफ एविडेंस थे, तो उन्होंने अरविंद केजरीवाल का नाम ले लिया। अच्छा, अरविंद केजरीवाल का नाम ले लेने के बाद उन्होंने पांच करोड़ रुपए भी दिए बीजेपी को। अच्छा, चुनावी बॉन्ड का मसला छिपाया गया कि चुनावी बॉन्ड का मामला उभरे नहीं, लेकिन माननीय सुप्रीम कोर्ट के निर्णय के अनुसार वो डिस्क्लोज करना पड़ा और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो कह रहा था कि दो महीने के अंदर हम सूचना नहीं देंगे, उन्होंने सूचना दे दी और उससे सिद्ध हो गया कि पांच करोड़ रुपए शरदचंद्र रेड्डी ने दिए और बाद में फिर पचास करोड़ रुपए बीजेपी को दिए। मतलब इसका मतलब शराब कांड तो हुआ, घपला तो हुआ, लेकिन इस घपले में अरविंद केजरीवाल या आम आदमी पार्टी इन्वॉल्व नहीं थी।
ये जो घपला हुआ शराब कांड का, ये तब हुआ जब ED की इंक्वायरी शुरू हुई। उसका पचपन करोड़ रुपए अरविंदो फार्मा ने और शरद चंद्र रेड्डी ने बॉन्ड खरीदे और वो जाके बीजेपी को दे दिए। अब किस एवज में दिए, क्यों दिए, वो भी पता चल गया। वो इस एवज में दिए कि आप हमें बेल करा दीजिए। और बेल किस आधार पे कराई गई? बेल इस आधार पे कराई गई कि उनके पीठ में दर्द होता है। अच्छा, उनके पीठ के दर्द का तो देखिए कोई पैमाना नहीं है। पीठ के दर्द में बचपन में भी आप स्कूल में जाते थे, हम स्कूल में जाते थे, पेट में दर्द है, पीठ में दर्द है, डॉक्टर कहते थे यार ये टीचर कहती थी कोई छुट्टी वुट्टी मिलेगी, नाटक कर रहे हो, चलो अंदर चलो, क्लास में चलो, पढ़ना पड़ेगा। अब उसके बाद उनको बेल मिल गई और बेल मिल गई, आराम से बैठे हैं। केवल इसलिए बेल मिल गई, इसलिए आराम से बैठे हैं कि केजरीवाल के खिलाफ उन्होंने गवाही दी थी। और अरविंद केजरीवाल का वजन गिर रहा है, उनका शुगर कम हो रहा है, इसके बावजूद उनको बेल आप नहीं दे रहे हैं, जबकि वो तो प्रूव्ड है कि वो पेशेंट हैं, वो शुगर के पेशेंट हैं और चीफ मिनिस्टर हैं। भाई चीफ मिनिस्टर जैसे संजय सिंह को कोर्ट ने, माननीय कोर्ट ने कहा कि आप अपना जो वो है पासपोर्ट है जमा करा दीजिए, पुलिस के संपर्क में रहिए, अपना फोन नंबर दीजिए, अपनी लोकेशन को वो कीजिए, बताते रहिए, लोकेशन ऑन रखिए, जिससे पुलिस को पता रहे, इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर को पता रहे कि आप कहाँ हैं, कहाँ जा रहे हैं और विदेश आप जा नहीं पाएंगे। उन्होंने कहा ठीक है। उनसे यह भी कहा गया कि अपने केस के बारे में आप कोई चर्चा नहीं करेंगे। उन्होंने कहा ठीक है, वो उसका पालन कर रहे हैं। ऐसे ही अरविंद केजरीवाल के साथ हो सकता है, ऐसे ही मनीष सिसोदिया के साथ हो सकता है, ऐसे ही सत्येंद्र जैन के साथ हो सकता है। आप उनको बेल दीजिए और बेल ED उनकी बेल को अपोज ना करे तो माननीय कोर्ट तो वही करेगा जो ED अपनी अपील करेगा, कहेगा नहीं और कस्टडी चाहिए तो कस्टडी दे देंगे, और कहेगा कि नहीं हम ED जो बेल है उसको अपोज नहीं करते तो बेल मिल जाएगी। बेल मिल जाए, उनके जो पासपोर्ट है उनको रख लीजिए, उनकी लोकेशन वो होती रहे, पुलिस अफसर जब चाहें उनसे बात कर लें। और इलेक्शन के बाद, अभी इलेक्शन है तो इन लोगों का लोकतांत्रिक अधिकार है, उनकी पार्टी के लोगों का भी लोकतांत्रिक अधिकार है कि अपने नेता को सुने। अभी चार लोगों को जमानत दे दीजिए और उसके बाद इलेक्शन के बाद अगर आपको लगता है कि आपके पास पुख्ता सबूत आ गए हैं और डॉक्यूमेंटल और सर्कमस्टेंशियल एविडेंस आपने इकट्ठे कर लिए हैं, दोबारा कोर्ट में जाइएगा, इनको दोबारा अरेस्ट करा लीजिएगा, परेशानी क्या है। लेकिन इनको चुनाव प्रचार से रोकना अगर आपका मकसद है तो जनता इसको समझ रही है। अब मुश्किल क्या है, संजय सिंह एक निकले हैं, वही दहाड़ते फिर रहे हैं। परसों मीटिंग की, आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, अब डेली वो तीन चार मीटिंग तो लेंगे। तो ये तीन चार मीटिंग जो लेंगे, इससे दिल्ली की ही केवल सात सीटें इफेक्ट नहीं हो रही हैं, दस सीटें हरियाणा की, क्योंकि हरियाणा में भी एक कैंडिडेट आम आदमी पार्टी का लड़ रहा है जिसको कांग्रेस का समर्थन प्राप्त है।
गुजरात में भी दो कैंडिडेट आम आदमी पार्टी के लड़ रहे हैं, कांग्रेस और आम आदमी पार्टी मिलकर चुनाव लड़ रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि जो आपसी गठबंधन है, इसका फ़ायदा और संजय सिंह का घायल होना और उसकी वजह से पूरी जो लोगों की दृष्टि है, उसको अपनी तरफ़ आकर्षित कर लेना, वो संजय सिंह ने कर दिया है। अब आज के तारीख में जो पूरा फोकस है और पूरा डेलिब्रेशन हो रहा है और पूरी बातें हो रही हैं तो इसका मतलब यह है भारतीय जनता पार्टी को लग रहा है, ये इन्होंने एक शेर को घायल करके छोड़ दिया है। अब इसके आगे की बात, अब बीजेपी क्या कर रही है, इसके रिस्पॉन्स में बीजेपी क्या कर रही है? कभी गौरव वल्लभ को ले लेती है, कभी संजय निरुपम को ले लेती है, कभी आ, किसी और प्रवक्ता को है उनको ले लेती है। ये वो लोग हैं, गौरव वल्लभ साहब वो हैं, उदयपुर में अभी चुनाव हारे हैं दो महीने पहले, उसके पहले जमशेदपुर में इलेक्शन हारे थे, वहाँ भी बहुत कम वोट मिले थे इनको। हैं, बुद्धिमान व्यक्ति हैं, प्रबुद्ध व्यक्ति हैं, लेकिन अपना चुनाव जीत नहीं पाए थे। तो प्रबुद्ध होना एक बात है, पढ़े लिखना लिखे होना एक बात है और चुनाव में जीत होना एक अलग मुद्दा है। और कहते हैं हमको सनातन के विरोध में बोलने के लिए कहा जाता था। अब ये तो भाई सनातन के विरोध में बोलने के लिए कोई बुद्धिमान आदमी क्यों कहेगा जब जानता है कि हिंदुस्तान में अस्सी प्रतिशत लोग सनातनी हैं, मतलब अस्सी प्रतिशत हिंदू हैं, उसमें कम से कम चालीस पचास परसेंट तो सनातनी होंगे, बाकी आर्य समाजी हैं, पेरियार मानने वाले हैं, अम्बेडकराइट्स हैं, बौद्ध हैं, तो सारे हिंदू भी सनातनी नहीं है। तो लेकिन इस प्रकार का बहाना, ब्रजेंद्र सिंह उनको मथुरा से टिकट मिला, अब वो कह रहे हैं कि साहब रात में सपना आया और मैं सही जगह पहुँच गया। सुना है कोई वहाँ पे भी ड्रग्स वर्क्स का मसला था शायद 2013 का, सुना है, I I am not sure, अगर गलत है तो मुझे माफ कीजिए, लेकिन मैंने सुना है कोई ऐसा मसला है 2013 का जो उठा दिया गया। और चौधरी साहब जो यहाँ पे दिल्ली के अंदर जब बेटियों को घसीटा जा रहा था पद्म विजेता, तो उस समय बड़े उनके साथ सॉलिडेरिटी दिखा रहे थे और अपनी बाहें फड़काते थे, अपने बल्ले दिखाते थे। और आज उन्होंने कहा कि नहीं, ये तो बीजेपी के समय में तो खेल को और खेल की मर्यादाएँ बहुत बढ़ी हैं, जो बृजभूषण शरण सिंह के माध्यम से देश को देखने को मिली, तो उन्होंने बीजेपी जाके ज्वाइन कर ली। अपनी मजबूरी रही होगी, कोई ना कोई मजबूरी रही होगी। लेकिन ये वो लोग हैं जो कि स्पेंट फोर्स हैं। असली मुद्दा यह है कि आज के तारीख में जितनी ज्यादा भगदड़ बीजेपी में मची है वो कांग्रेस में या अन्य दलों में नहीं मची। आपने सुना होगा महाराष्ट्र के अंदर 48 सीटों में समझौता बिल्कुल फिट हो गया, अब कोई झगड़ा नहीं है, वो they have settled. Sanjay Raut का स्टेटमेंट भी आ गया, कोई समस्या नहीं है। मेरठ के अंदर समाजवादी पार्टी ने अपना कैंडिडेट बदल के एक दलित कैंडिडेट, दलित महिला को कैंडिडेट बना दिया है और बहन जी ने एक त्यागी कैंडिडेट बना दिया है और अरुण गोविल साहब जो हैं वो बीजेपी के कैंडिडेट हैं और तीनों हिंदू हैं।
तो त्यागी सवर्ण वोट बीएसपी काट रही है बीजेपी के, और दलित और मुसलमान कॉम्बिनेशन मेरठ के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है तो एक तरह से समाजवादी पार्टी के लिए बीएसपी ने रास्ता खोल दिया है। उसी प्रकार बरेली में हो रहा है गंगवार साहब का, उनको भी संतोष गंगवार का टिकट काटने की वजह से जनता का समर्थन ही नहीं मिल रहा है। पप्पू यादव के बारे में बहुत समझ चर्चा है। पप्पू यादव बेसिकली वहाँ पे जिस प्रकार का लोग उनके भीड़ उनके सामने उमड़ी है, तो स्ट्रेटेजिकली ये हुआ कि अगर पप्पू यादव सिंपैथी गेन कर लें लोगों की कि उनके साथ अन्याय हुआ है, तो 15, 20, 50 हजार वोट उनके साथ ऐड हो जाएँगे, बाकी वो इंडिपेंडेंट दो बार वहाँ से जीत चुके हैं, उसकी वजह से उनके चुनाव जीतने की संभावना हो जाएगी। लेकिन बीमा भारती क्योंकि मंडल हैं और वहाँ पे पिछड़े, अति पिछड़े यादव, नॉन यादव और कुशवाहा इस प्रकार के कैंडिडेट्स हैं, तो उसमें पप्पू यादव के इंडिपेंडेंट जीतने की संभावना 80 परसेंट है। तो एक सीट वो एक प्रकार से पक्की हो रही है। जो अजय निषाद एक मेंबर ऑफ़ पार्लियामेंट तीन लाख वोट से जीते थे बीजेपी के, उनको टिकट नहीं दिया, उन्होंने अपनी मर्यादा का प्रश्न बना लिया, वो भी जो है बीजेपी छोड़ के कांग्रेस ज्वाइन कर रहे हैं और कांग्रेस से लड़ने को तैयार हैं। गांधी जी जो आम आदमी पार्टी के 2014 में पंजाब से चुनाव जीते थे, तो वहाँ भी परिस्थिति हो रही, उन्होंने भी कांग्रेस ज्वाइन कर लिया। बहुत मुखर वक्ता हैं, मैंने सुना है उनको, बड़े तेजस्वी व्यक्ति हैं और रोरिंग प्रैक्टिस है उनकी, वो भी चुनाव जीतने की स्थिति में है। तो इस प्रकार से स्थिति जो आज के तारीख में बन रही है, ओवैसी साहब ने भी स्पष्ट कह दिया है कि मैं उत्तर प्रदेश बिहार में अपने कैंडिडेट इंडिया अलायंस को खराब करने के लिए, उनके वोट खराब करने के लिए नहीं खड़े करूँगा, और मेरा मकसद ये होगा कि इंडिया अलायंस जीते। यही बहन जी की स्ट्रेटेजी है, यही ओवैसी साहब की स्ट्रेटेजी है। और जितने भी ऐसे लोग देश के अंदर हैं जो कि 2024 के बाद आने वाली संभावनाओं को नकारने के लिए लोकतंत्र और संविधान के साथ खड़े हैं, और इनमें दलित भी हैं, इसमें ओबीसी भी हैं, इसमें सवर्ण भी हैं, इसमें मुसलमान भी हैं, सिख भी हैं, ये सारे लोग हैं। पंजाब के अंदर आप घोसी के बारे में आपने सुना होगा, घोसी के अंदर राजभर साहब के बेटे को कितना बड़ा परेशानी हो रही है, वहाँ जनता के सामने उन्हें मत्था टेकना पड़ रहा है, माफी मांगनी पड़ रही है। तो इसका मतलब जो ये एक गोदी मीडिया एक बता रहा है कि बहुत अच्छी स्थिति है, बहुत अच्छी स्थिति है, वास्तविकता ये है कि आज देश के अंदर साउथ के दरवाजे तो बंद हो गए, तेलंगाना तो बिल्कुल ही बंद हो गया। और तेलंगाना के अंदर पिछली बार चार सीटें बीजेपी जीती थी, एक दो जीत जाए तो बहुत बड़ी बात है। कर्नाटका के अंदर 25 सीटें जीती थी, 10 सीटें जन जीत जाए बहुत बड़ी बात है। वही हरियाणा में 10 जीती थी, पांच छह जीत जाए बहुत बड़ी बात है। दिल्ली में सात जीती थी, तीन चार जीत जाए बहुत बड़ी बात है। इसका माने कम से कम, कम से कम 80 सीटें बीजेपी की कम हो रही हैं। आरएसएस का बताया गया है कि इंटरनल सर्वेक्षण भी हुआ है, जिस सर्वेक्षण के अंदर बीजेपी को 220 सीटें मिल रही हैं, जबकि आरएसएस क्योंकि अपना संगठन है वो पॉजिटिव होता है, तो 170 180 सीटों पे बीजेपी अटक रही है।
और इसमें जितने भी अपोजिशन के लीडर हैं जो ये चाहते हैं कि लोकतंत्र बचा रहे और इस प्रकार से लोगों को जेल न भेजा जाए और संजय सिंह दहाड़ेंगे, क्षेत्र क्षेत्र में जाएँगे और जिस प्रकार की हवा बन रही है, कल मनीष सिसोदिया भी बाहर आएँगे, अरविंद केजरीवाल भी बाहर आएँगे, सत्येंद्र जैन भी बाहर आएँगे और ये चार योद्धा जब मैदान में घूमेंगे और इनकी आक्रामक शैली होगी और राहुल गांधी की एक पॉजिटिव छवि होगी, एक सौम्य छवि होगी, तो ये सौम्य छवि और आक्रामकता का जो मेल होगा, इसमें बीजेपी कितना टिक पाएगी, कितनी रह पाएगी, ये लग रहा है। अच्छा, वहाँ पासवान साहब की हालत बहुत खराब है, चिराग पासवान के रोज उनके बड़े बड़े नेता उनको पार्टी छोड़ के जा रहे हैं, क्योंकि दो तीन सीटें तो उन्होंने अपने परिवार को दे दी हैं और दो तीन सीटें वहाँ के कार्यकर्ता बता रहे हैं कि उन्होंने बेच दी हैं। तो जो उनके निष्ठावान कार्यकर्ता अरुण कुमार जी बहुत परिपक्व नेता और बड़े तपे तपाए नेता हैं, वो भी उनको छोड़ने के चक्कर में हैं। तो एलजीबी भी टूट रही है, जनता दल यूनाइटेड की बीमा भारती आई हैं छोड़ के, जो उनकी सिटिंग विधायक थी वो आरजेडी में आई हैं, जो कि बिहार में इलेक्शन लड़ रही हैं। तो इसका मतलब यह है कि पूरा गणित जो है वो केवल टीवी देखकर अपना मन न बनाएँ आप। अगर आप क्षेत्रीय स्तर की बात करें तो उससे पता ये चलता है कि ये जो शेर को छेड़ा है, घायल करके छोड़ दिया है, ये बहुत भारी पड़ने वाला है और बीजेपी के लिए बहुत बड़ी समस्या क्रिएट होने वाली है। और मुझे आशा है और भगवान से प्रार्थना भी है कि जून में हमें ऐसा सुखद समाचार मिले कि देश के अंदर लोकतंत्र भी बच गया, देश के अंदर धर्मनिरपेक्षता भी बच गई और देश के अंदर संविधान भी बच गया। क्योंकि अगर संविधान नहीं बचेगा, अगर धर्मनिरपेक्षता नहीं बचेगी, अगर प्यार मोहब्बत हार गया और नफरत जीत गई, तो देश के लिए बड़ा दुखदाई समय होगा। तो मैं आप लोगों से निवेदन करता हूँ कि मनन चिंतन करें, थोड़ा जो टीवी वाले प्रोग्राम्स हैं कम देखें, यूट्यूब को ज़्यादा देखें। टीवी प्रोग्राम वालों की मजबूरी है, उनके कुछ अपने फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट्स होते हैं, रिक्वायरमेंट्स होती हैं, तो यूट्यूब को देखें, मनन चिंतन करें, अपनी राय दें। अगर आपको कोई बात अच्छी ना लगे तो उसको क्रिटिसाइज करें, लेकिन सुनते रहें और थोड़ा जो टीवी चैनल्स हैं उनको कम देखें और यूट्यूब चैनल्स को ज़्यादा देखें। जो यूट्यूब चैनल आपको अच्छा लगता है उसको देखें, लेकिन अपनी प्रतिक्रिया देते रहें। नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद।